नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। शिक्षक नियुक्ति परीक्षा में इन बातों का रखे ध्यान। पत्रकार हत्याकांड मामले को लेकर चार आरोपी गिरफ्तार। Bihar के सरकारी स्कूलों की हालत के बारे में रिपोर्ट में हुआ खुलासा। Bihar में बढ़ रहे Dengue के मामले, स्वास्थ्य विभाग अलर्ट। पहले टी ट्वेंटी मैच में कप्तान के रूप में Jasprit Bumrah ने बनाया खास रिकॉर्ड। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। शिक्षक नियुक्ति परीक्षा में इन बातों का रखें ध्यान। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो 24 से 26 अगस्त तक होने वाले शिक्षक नियुक्ति परीक्षा में शामिल होने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इस परीक्षा के लिए राज्य भर में कुल 860 केंद्र बनाए गए हैं, जहां सभी परीक्षा केंद्र के मुख्य गेट पर और साथ ही सभी कक्षा में भी कैमरे लगाए जाएंगे, ताकि इन कैमरों के माध्यम से परीक्षा केंद्र की गतिविधियों का लाइव प्रसारण बीपीएससी कार्यालय के कंट्रोल रूम और जिलों के कंट्रोल रूम में होगा और इसे मीडिया कर्मी भी देख सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि परीक्षा शुरू होने से ढाई घंटे पहले परीक्षा केंद्र के भीतर परीक्षार्थियों का प्रवेश शुरू हो जाएगा और एक घंटा पहले पूरी तरह बंद हो जाएगा। मालूम हो कि प्रश्न पत्र एक बॉक्स में होंगे जो कि सील बंद होंगे और वे सीधे परीक्षा कक्ष में खुलेंगे, जिसे परीक्षार्थियों के सामने खोला जाएगा। ऑब्जर्वर के रूप में प्रधान सचिव और प्रमंडलीय आयुक्त नियुक्त होंगे। Bihar के इस सरकारी स्कूल को मिला five star rating. Bihar का एक ऐसा सरकारी स्कूल है जिसे five star rating दिया गया है। बता दें कि हम जिस स्कूल की बात कर रहे हैं वह बेगूसराय जिला का मध्य विद्यालय मोहनपुर का है। बता दें कि Bihar स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार 2022 के लिए राज्य स्तर पर चयनित स्कूलों की सूची जारी कर दी गई है, जिसके तहत Bihar स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार 2022 के लिए राज्य स्तर पर स्वच्छता के मापदंडों पर खरा उतरे सर्वश्रेष्ठ विद्यालयों में यह पुरस्कार मध्य विद्यालय मोहनपुर को मिलेगा। इस उपलब्धि पर मध्य विद्यालय मोहनपुर के प्रधानाध्यापक विनय कुमार ने पुरस्कार के लिए स्कूल का चयन होने पर खुशी जाहिर करते हुए कहा कि हमें गौरव है कि 21 अगस्त को पटना में हमें स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। उन्होंने आगे बताया कि पाँच से छह मापदंडों पर राज्य सरकार की टीम के द्वारा जांच की गई, जिसमें पांच स्टार मार्किंग हुई। प्रधानाध्यापक ने बताया कि बच्चों के लिए स्वच्छ पेयजल की व्यवस्था, शौचालय, बच्चों की आदत में समाज की सहभागिता, परिसर और विद्यालय में स्वच्छता आदि बिंदुओं पर जांच की गई थी। पत्रकार हत्याकांड मामले को लेकर चार आरोपी गिरफ्तार। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के निर्देश के बाद पत्रकार हत्याकांड मामले को लेकर पुलिस के द्वारा चार लोगों की गिरफ्तारी की गई है। मालूम हो कि मिली जानकारी के अनुसार देर रात पुलिस के द्वारा छापेमारी कर चार आरोपी को गिरफ्तार किया गया है। मालूम हो कि इन लोगों ने पत्रकार को गोली मारी थी। दरअसल अररिया जिले के रानीगंज में शुक्रवार की सुबह बेखौफ अपराधियों ने सनसनीखेज कांड को अंजाम दिया। अपराधियों ने रानीगंज के एक दैनिक अखबार के रिपोर्टर विमल कुमार यादव की गोली मारकर हत्या कर दी। अपराधियों ने पहले सुबह सुबह उनके घर का दरवाजा खटखटाया और आवाज देकर बाहर बुलाया। जैसे ही विमल घर का दरवाजा खोलकर बाहर निकले, बदमाशों ने उनकी गोली मारकर हत्या कर दी।
Bihar में बढ़ रहे Dengue के मामले, स्वास्थ्य विभाग अलर्ट। Bihar में लगातार Dengue के मरीज सामने आ रहे हैं, जिससे कि स्वास्थ्य विभाग भी अलर्ट मोड में आ गया है। बता दें कि Bihar की राजधानी पटना में पिछले एक महीने में कुल 28 मामले सामने आए हैं। वहीं भागलपुर में एक मरीज को Dengue से मौत हो गई है। ऐसे में स्वास्थ्य विभाग की ओर से बचाव के लिए कदम उठाए जा रहे हैं। बता दें कि इस संबंध में विभाग के अपर मुख्य के द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए निर्देश जारी किए गए हैं और साथ ही प्रभावित इलाकों में नगर निगम की ओर से छिड़काव किया जा रहा है। लेकिन अब लोगों को इस बीमारी के प्रति जागरूक भी किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि स्वास्थ्य विभाग की ओर से अस्पतालों में बेड आरक्षित करने का आदेश दिया गया है। मालूम हो कि Dengue से बचाव के लिए शहर से लेकर प्रखंड तक Dengue के एक मरीज मिलने पर आसपास के 200 घरों में एंटी लार्वा केमिकल का छिड़काव कराने का निर्देश दिया गया है। Pragati Ojha ने बढ़ाया Bihar का सम्मान, ISRO ने किया सम्मानित। Bihar के बक्सर की बेटी Pragati Ojha ने कुछ ऐसा कारनामा कर दिखाया है जिससे न केवल जिले की बल्कि पूरे राज्य का मान सम्मान बढ़ गया है। दरअसल प्रगति को चंद्रयान तीन के प्रक्षेपण का शुद्ध अभिभाषण करने को लेकर ISRO के द्वारा सम्मानित किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Pragati Ojha हिंदी ट्रांसलेटर के रूप में अहमदाबाद गुजरात में नियुक्त है और इन्होंने चंद्रयान तीन के सफल प्रक्षेपण पर अपना अभिभाषण दिया था, जिसके लिए उन्हें ISRO के द्वारा सम्मानित किया गया। बता दें कि प्रगति की इस उपलब्धि पर परिवार में हर्ष और खुशी का माहौल बना हुआ है। मालूम हो कि मिली जानकारी के अनुसार चंद्रयान तीन के सफल प्रक्षेपण पर Pragati Ojha के द्वारा शुद्ध उच्चारण के साथ अभिभाषण दिया गया था। छपरा में NIA team की छापेमारी, Babulal से घंटों चली पूछताछ। Bihar के छपरा के मढ़ौरा थाना क्षेत्र के अवारी गांव में NIA के टीम के द्वारा छापेमारी की गई, जो कि देर रात तक चलते रही, लेकिन इसकी जानकारी किसी को कानो कान तक नहीं मिली। बता दें कि इस छापेमारी को लेकर मिली जानकारी के अनुसार यह छापेमारी मढ़ौरा के आवरी गांव निवासी Babulal के घर की गई है। इस दौरान Babulal से नक्सली संगठन की सदस्यता रसीद के बारे में सवाल किया गया और यह जानने की कोशिश की गई कि नक्सली संगठन की रसीद उनके पास कैसे और किस परिस्थिति में पहुंची। बता दें कि छापेमारी के दौरान NIA की टीम को Babulal के घर से नक्सली संगठन की रसीद की पांच गाड़ी, उनके मोबाइल और डायरी को जब्त किया गया है। fevicol के आड़ में ट्रक से शराब की सप्लाई। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, यह तो हम सभी जानते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जी तोड़ कोशिश की जा रही है, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ कमी देखने को नहीं मिल रही, बल्कि शराब तस्कर तस्करी करने के लिए और नए नए तरीकों का इजाद कर रहे हैं। बता दें कि ताजा मामला पटना सिटी का है, जहां पुलिस को मिली गुप्त सूचना के आधार पर माल सलामी थाना क्षेत्र के कटरा बाजार के पास एक ट्रक में छापेमारी कर fevicol के बीचों बीच से अंग्रेजी शराब बरामद किया गया है, जिसकी कीमत 10 लाख से ज्यादा की आंकी जा रही है। हालांकि इस दौरान ड्राइवर और खलासी भागने में सफल रहे। इस मामले के बारे में माल सलामी थाना के पीएसआई प्रियंका कुमारी ने बताया कि जब्त किए गए ट्रक का नंबर पंजाब का है। फिलहाल मामले की जाँच की जा रही है।
Indo-Nepal border पर दो बांग्लादेशी नागरिक गिरफ्तार। Bihar की मधुबनी में इंडो नेपाल सीमा से सटे जयनगर मुख्यालय के एसएसबी अड़तालीसवीं वाहिनी एसएसबी के जवानों के द्वारा बॉर्डर से दो बांग्लादेशी नागरिक को गिरफ्तार किया गया है, जिसकी पहचान मोहम्मद तौरीकुल इस्लाम और मोहम्मद आलमगीर हुसैन के रूप में की गई है। फिलहाल दोनों बांग्लादेशी नागरिकों से गहन पूछताछ की जा रही है। इस बारे में एसएसबी अड़तालीसवीं वाहिनी उप कमांडेंट विवेक ओझा के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि एसएसबी अड़तालीसवीं वाहिनी के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर कार्रवाई करते हुए दो बांग्लादेशी नागरिकों को गिरफ्तार किया गया है, जिन्हें अग्रिम कार्रवाई के लिए भेज दिया गया है। वहीं वहीं कमांडेंट गोविंद सिंह भंडारी का कहना है कि मामले की सही से जांच के लिए पूर्ण जानकारी प्राप्त की जा रही है। अवैध रूप से हो रहे तस्करी एवं राष्ट्रहित के किसी भी खतरे को रोकने के लिए एसएसबी हमेशा तैयार है। मानसिक स्वास्थ्य और चिकित्सा सुविधाओं पर राज्य सरकार को पूरा ब्यौरा देने का निर्देश। बीते दिन पटना हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के वी चंद्रन की खंडपीठ के द्वारा Bihar राज्य में मानसिक स्वास्थ्य और चिकित्सा सुविधाओं से संबंधित मामले पर आकांक्षा मालवीय की जनहित याचिका पर सुनवाई की गई। इस दौरान कोर्ट के द्वारा राज्य सरकार को निर्देश दिया गया कि वे इस मामले पर की जा रही कार्यवाही का ब्यौरा अगली सुनवाई में पेश करें। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस मामले को लेकर हुई पिछली सुनवाई में राज्य सरकार की ओर से कोर्ट को बताया गया था कि नई नियमावली बना ली गई है। वहीं कोर्ट के द्वारा राज्य सरकार को निर्देश दिया गया था कि वे हलफनामा पर दायर करें। बता दें कि याचिकाकर्ता के द्वारा कोर्ट को बताया गया कि राज्य सरकार के द्वारा आधा अधूरा कार्य किया गया है। बता दें कि अब इस मामले पर अगली सुनवाई कोर्ट के द्वारा दो सप्ताह बाद की जाएगी। Bihar में दाल हुई महंगी, आटे का भी चढ़ा भाव। इन दिनों Bihar के लोग बढ़ती महंगाई से काफी परेशान हैं। एक तरफ जहां लोगों को टमाटर और सब्जियों की बढ़ती कीमतों से परेशानी हो रही है, तो वहीं अब दूसरी ओर दाल भी महंगी हो गई है और इसके साथ ही आटे के भाव में भी बढ़ोतरी हो गई है। बता दें कि अरहर दाल से लेकर चना दाल सभी की कीमतों में दस रुपए प्रति किलो तक की बढ़ोतरी हुई है। बढ़ती दामों को लेकर कारोबारियों का कहना है कि दालों का उत्पादन कम होने की वजह से दाल की कीमत में बढ़ोतरी हो रही है। बता दें कि अरहर दाल की कीमत एक सौ चालीस, एक सौ पचास से बढ़कर एक सौ पचास से एक सौ साठ हो गई है। वहीं चना दाल की कीमत अस्सी से बढ़कर पचासी हो गई है। इसके अलावा आटा की कीमत भी बत्तीस रुपए से बढ़कर चौंतीस रुपए हो गई है। चीनी की कीमत चौवालीस से बढ़कर छियालीस हो गई है और साथ ही सरसों तेल की कीमत में पंद्रह रुपए की वृद्धि हो गई है और अब एक सौ दस रुपए लीटर से बढ़कर एक सौ पच्चीस रुपए हो गई है। Bihar के सरकारी स्कूलों की हालत के बारे में रिपोर्ट में हुआ खुलासा। Bihar के सरकारी स्कूलों की स्थिति के बारे में जिला मजिस्ट्रेट की ओर से शिक्षा विभाग को सौंपी गई निरीक्षण रिपोर्ट से यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि Bihar सरकार के अधिकतर प्राथमिक तथा माध्यमिक स्कूलों में ब्लैक बोर्ड बेरंग पड़े हैं और साथ ही इन स्कूलों में समुचित चार दीवारी नहीं है और शौचालय की भी हालत काफी खराब है। ये सभी स्कूल उन मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा नहीं करते हैं जिनकी शिक्षण संस्थानों से उम्मीद की जाती है। मालूम हो कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के द्वारा बीते सोलह अगस्त को आदेश दिया गया था कि बेरंग ब्लैक बोर्ड की रंगाई सुनिश्चित की जाए और साथ ही शौचालय को भी उपयोग करने के योग्य बनाया जाए। उन्होंने कहा था कि इन कामों को जल्द से जल्द पूरा किया जाए।
India TV CNX opinion poll से लोकसभा चुनाव में Bihar की स्थिति आई सामने। इंडिया टीवी और सीएनएक्स के सर्वे के अनुसार यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि लोकसभा चुनाव में Bihar में दलों की स्थिति क्या रहेगी। बता दें कि सर्वे के अनुसार Bihar में एनडीए को 24 और विपक्षी गठबंधन इंडिया को 16 सीटें मिलने का अनुमान है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar में लोकसभा की कुल 40 सीटें हैं। बता दें कि सर्वे के अनुसार एक बार फिर से Bihar में एनडीए रेस में आगे निकलती दिख रही है, जिस सर्वे में चौबीस सीटें मिलती दिख रही हैं, तो वहीं महागठबंधन को सोलह सीटें मिल सकती हैं। इस सर्वे के अनुसार अगर आज Bihar में लोकसभा चुनाव होता है तो लालू प्रसाद यादव को राष्ट्रीय जनता दल के खाते में सात सीटें और सीएम नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू के खाते में भी सात सीटें जाने की उम्मीद है। सर्वे में क्षेत्रवार परिणाम देखा जाए तो नॉर्थ Bihar में बारह सीटें हैं, यहाँ से आठ सीटें एनडीए को तो वहीं महागठबंधन को चार सीटें मिलती दिख रही हैं। मिथिलांचल में नौ सीटें हैं, यहाँ से छह एनडीए को तो तीन महागठबंधन के खाते में जाती दिख रही हैं। सीमांचल में तीन एनडीए तो चार महागठबंधन के पाले में जाता दिख रहा है। हाजीपुर से चुनाव लड़ने पर Chirag paswan का बयान। हाजीपुर से चुनाव लड़ने को लेकर लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष Chirag paswan के द्वारा कहा गया कि अगर हाजीपुर से मेरे चाचा पशुपति पारस चुनाव लड़ना चाहते हैं तो उसके लिए उन्हें सबसे पहले गठबंधन से बात करना चाहिए। पहले वे एनडीए के शीर्ष पांच नेताओं से बात कर ले और फिर कुछ दावा करें। उन्होंने कहा कि जब दो घटक दल एक सीट को लेकर खींचतान करते हुए नजर आते हैं तो गठबंधन गलत स्थिति में दिखता है, इसलिए जो बातचीत उन्हें करनी है वह गठबंधन के भीतर करे, न कि बाहर। जब आपको गठबंधन से ग्रीन सिग्नल मिल जाए तो आप पूरी तरीके से दावा कर सकते हैं। मैं इसलिए हाजीपुर सीट पर दावा कर रहा हूं क्योंकि मैंने गठबंधन में जाने से पहले इन सारी चीजों पर बात कर ली है। अगर मैं आज कुछ ऐसा बोल रहा हूं तो गठबंधन ने मुझे ये अधिकार दिया है। उन्होंने कहा कि चाचा का जो लहजा है जो गलत नहीं है, वो हमारे चाचा हैं, इसलिए उनका हक है कि अगर मैं कुछ गलत कर रहा हूँ तो हाथ उठा सकते हैं। पहले टी ट्वेंटी मैच में कप्तान के रूप में Jasprit Bumrah ने बनाया खास रिकॉर्ड। बीते दिन भारत और आयरलैंड के बीच हुए पहले टी ट्वेंटी मैच में भारत ने डकवर्थ लुईस नियम के अनुसार दो रन से जीत हासिल की। बता दें कि इस मैच में भारतीय टीम की कप्तानी कर रहे Jasprit Bumrah ने अपने नाम एक अनोखा रिकॉर्ड कर दिया है। दरअसल Jasprit Bumrah को मैच के बाद प्लेयर ऑफ द मैच घोषित कर दिया गया, जो कि भारतीय टी ट्वेंटी के इतिहास में पहली बार हुआ है कि किसी डेब्यूटेंट कप्तान को प्लेयर ऑफ द मैच के खिताब से सम्मानित किया गया हो। ऐसे में Jasprit Bumrah पहले ऐसे कप्तान बन चुके हैं जिन्हें यह खिताब मिला है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Jasprit Bumrah के द्वारा पहले मैच में चार ओवर में चौबीस रन देकर चार विकेट चटकाए गए थे। जानिए आज Bihar में क्या है petrol डीजल के रेट। Bihar में आज यानी शनिवार को petrol डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज petrol एक सौ सात दशमलव पाँच नौ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव तीन छह रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में petrol एक सौ सात दशमलव नौ पाँच रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव छह आठ रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। वहीं पूर्णिया में petrol की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में petrol की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह चार रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर है। इसके साथ ही गया में petrol की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ चार रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव छह नौ रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में petrol का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां petrol एक सौ नौ दशमलव सात तीन रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव तीन चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है राजकिशोर महतो, गुनर शर्मा, नुनू गोलू कुमार, सदुल्लाह पलवी, उमेश ऋषिदेव, चंदन यादव, अनवर करीम खान, मोहम्मद सकीर हुसैन, जितेंद्र ठाकुर, रंजीत मिश्रा, राजा कुमार, दीपक पासवान, भान प्रकाश मौर्य, कन्हैया कुमार, कौसर अली, वेद प्रकाश सिंह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Bihar के सरकारी स्कूलों की स्थिति में किन सुधारों की आवश्यकता है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।